ECONOMICS VIRTUAL CLASSES में आप सभी का स्वागत है। भारतीय अर्थव्यवस्था का विकास के अंतर्गत अध्याय चार में से निर्धनता पाठ से आज हम जानेंगे कि निर्धनता क्यों होती है, निर्धनता निवारण के लिए कौन-कौन सी नीतियाँ और कार्यक्रम हैं।
हाँ तो बच्चों, निर्धनता क्यों होती है, ये एक हमारे सामने प्रश्न उठता है कि अधिकांश लोग पूरे वर्ल्ड में 20 से 25 परसेंट लोग निर्धन हैं और भारत में भी 25 से 30 परसेंट निर्धन। आखिरी है निर्धन है क्यों? तो इसकी कुछ व्यक्तिगत परिस्थितियाँ भी होती हैं और कुछ देश की आर्थिक स्थिति भी इसके लिए जिम्मेदार है। तो हम पहले व्यक्तिगत परिस्थितियों का अध्ययन करते हैं, जैसे शिक्षा तथा योग्यता आदि का निम्न स्तर होता है। उसके बाद अयोग्यता रहती है, अस्वस्थ, अधिकतर ये लोग बीमार रहते हैं, इनके साथ भेदभाव होता है जिसके कारण ये पढ़ नहीं पाते हैं। सामाजिक कारण भी होता है, सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक असमानता भी होती है। कुछ लोग सामाजिक आर्थिक रूप से पिछड़े होते हैं, कहीं राजनीतिक असमानता भी होती है, कुछ लोगों को पूरे अधिकार प्राप्त नहीं होते। कुछ लोगों का सामाजिक बहिष्कार भी किया जाता है जिससे वो लोग गरीब हो जाते हैं। और जो सबसे प्रमुख कारण है बेरोजगारी। बेरोजगारी के कारण इन लोगों का जीवन स्तर निम्न हो जाता है। ऋणग्रस्तता, अधिकतर गरीब लोग ऋणों में ही दबे रहते हैं। एक खर्चे को पूरा करने के लिए वो ऋण लेते हैं और फिर उस खर्चे को पूरा करने के लिए फिर एक और ऋण लेते हैं। धन के वितरण की असमानता, देश में अगर धन का वितरण असमान होगा, एक समान नहीं होगा, तो अमीर और गरीब के बीच की खाई बहुत ज़्यादा हो जाएगी, जिसके कारण भी लोग क्या होते हैं, गरीब हो जाते हैं। इसके बाद इन समग्र जो बिंदु मैंने बताए, इनसे निर्धनता बढ़ती है। कुछ अर्थव्यवस्था के कारण भी होती है। कोई देश गरीब होता है, कोई देश अमीर होता है, जहाँ पे आपके उत्पादन के साधन या प्राकृतिक संसाधन अधिक होते हैं वो अमीर होता है। जैसे सऊदी अरब हो गया, आपका अमेरिका हो गया, सऊदी अरब में तेल है, इसकी इसके साथ ही यूरोप के देश हो गए, सब विकसित देश हैं। कोरिया नई टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके विकसित देश हैं, तो वहाँ के लोगों की आर्थिक स्थिति बहुत अच्छी है। लेकिन भारत, नाइजीरिया, अफ्रीकन देश, एशिया के कुछ देश, पाकिस्तान, बांग्लादेश, ये लोग आर्थिक रूप से पिछड़े हुए हैं, इनकी अर्थव्यवस्था कमजोर है। उसका कारण है पूंजी निर्माण कम होना, उद्योगों का विकास कम होना, आधारिक संरचना का अभाव, रोड, सड़क, बिजली आदि की असुविधा है। बहुत जगह बिजली अभी तक नहीं पहुँची भारत में, कहीं बहुत जगह पे रोड नहीं पहुँचे हैं। मांग का अभाव, जब लोगों की क्रय शक्ति कम होगी तो मांग अपने आप ही कम हो जाएगी। तो मांग का कम होने का कारण ही आर्थिक विकास का ना बढ़ना है। जब मांग नहीं होगी तो उद्योग कहाँ से लगेंगे, तो उत्पादन नहीं होगा और उत्पादन कम होने से लोग, लोगों की छटनी होगी और वो बेरोजगार हो जाएँगे। जनसंख्या का अधिक दबाव, यहाँ के लोग पढ़े लिखे कम होने के कारण यहाँ जनसंख्या अधिक है और गरीबी में आपने देखा हो गरीब गरीब लोगों के परिवारों में बच्चे अधिक पाए जाते हैं। इसके साथ सामाजिक कल्याण की भावना का यहाँ पे अभाव है। सरकार भी कमजोर आर्थिक स्थिति होने के कारण इनकी आर्थिक सहायता नहीं कर पाती है। तो हमने पहले अध्याय में पढ़ा था ब्रिटिश शासन में भारत में बहुत ज़्यादा गरीबी बढ़ी थी और भारत की अर्थव्यवस्था को बहुत ही ज़्यादा अंग्रेजों ने नुकसान पहुंचाया था और भारत की अर्थव्यवस्था को एक केवल कच्चे माल का उपभोग के रूप में इस्तेमाल किया। अंग्रेजी राज्य में हमारे देश में विऔद्योगिकरण, विऔद्योगिकरण का मतलब हो गया औद्योगिकरण का विनाश किया गया अंग्रेजों ने जानबूझ के, ताकि उनके देश के उद्योगों का माल हमारे देश में बिक सके। इंग्लैंड का में भी लंकाशायर से जो सूती कपड़े के आयात ने काफ़ी मात्रा में स्थानीय उत्पादकों को विस्थापित कर दिया, उन्हें समाप्त कर दिया। लंकाशायर इंग्लैंड में मशीनों से निर्मित माल होता था, जो सूती कपड़े मशीनों से बनते थे और उनको फिर भारत भेज दिया जाता था, जिसमें हमारे जो हथकरघा थे, जो स्थानीय उत्पादक लोग थे, उनको इससे नुकसान हुआ क्योंकि उनका बना हुआ माल नहीं बिक पा रहा था मशीनों के माल के आगे। तो भारतीय कपड़ों के स्थान पर सूती धागों का केवल निर्यातक हो गया। अब भारत केवल सूती धागों का निर्यात करता था और उसके बदले में बने हुए कपड़े इंग्लैंड से भारत आते थे। तो अंग्रेजी राज्य के दौरान 70% से अधिक भारतीय कृषि पर आश्रित थे, मतलब 70% लोग कृषि पे आश्रित थे और यही लोगों का जीवन निर्वाह था, मतलब खेती बाड़ी से ही वो अपना उद्योग धंधा चलाते थे। तो अंग्रेजों की नीतियां बहुत ही खराब थी। उन्होंने करों का भार बढ़ाया, कर अधिक कर दिए, व्यापारी और महाजनों ने बड़े भूभाग पर कब्जा कर लिया। ब्रिटिश राज में भारत में खाद्यान्नों का निर्यात प्रारंभ कर दिया, मतलब अंग्रेजों ने जानबूझ के भारत में जो खाद्यान्न होता था उसका निर्यात किया, जिसके परिणाम स्वरूप अठारह सौ पिछहत्तर से 1900 की अवधि में भारत में कई प्रकार के अकाल पड़े, जिसमें से 260 से अधिक लोगों की, व्यक्तियों की मृत्यु हो गई। इतने सारे लोग मारे गए। भारत में अंग्रेजी राज्य का मुख्य उद्देश्य यही था कि भारत में अपने निर्यात को बाजार मिल जाए और भारत अंग्रेजों के ऋण का भुगतान करते रहे और अंग्रेज साम्राज्य, साम्राज्यवादी सेनाओं के लिए मानव शक्ति प्रदान करते करते रहे। मतलब भारत अंग्रेजों का गुलाम बना हुआ था। केवल भारत के लिए अंग्रेज अपना माल खपाने की जगह ढूंढते थे और भारत के ऋणों, भारत एक प्रकार का ऋणों का भुगतान ही करता रहता था अंग्रेजों को और अंग्रेजी साम्राज्यवादी सेना का वेतन भी भारत के ही धन से दिया जाता था और उनको मानव शक्ति भारत से प्राप्त होती रही। ब्रिटिश राज ने करोड़ों भारतीयों को निर्धन बना दिया और हमारे प्राकृतिक संसाधनों को लूटा गया, उद्योगों को सस्ते दामों पर अपना उत्पादन अंग्रेजों के हाथ में बेचने के लिए मजबूर किया गया, हमारे खाद्यान्नों का निर्यात कर दिया गया और कितने ही लोग अकाल भूख के कारण मारे गए। और भारत में व्यापारीकरण, कृषि का व्यापारीकरण भी अंग्रेजों ने किया, जिसके कारण भारत का माल विदेशों में वो आसानी से निर्यात कर सकें। इसके बाद किसानों पर भारी कर लगाया गया, जन आक्रोश बढ़ा, सिपाहियों द्वारा विद्रोह, अंग्रेजों के शासन के खिलाफ जो विद्रोह हुआ उसको दबाया गया। आज भी कृषि ही ग्रामीण जनता की जीविका का मुख्य आधार है। आज भी आपने देखा होगा गाँव में अधिकतर जो किसान हैं उनका आजीविका का साधन ही कृषि है। भूमि उनकी प्राथमिकता पर संपत्ति है और भूस्वामी को ही भौतिक संपन्नता का प्रमुख निर्धारक माना जाता है। स्वतंत्रता के बाद से भारत ने भूमि के पुनर्वितरण के प्रयास किए। जिनके पास अधिक भूमि थी उनसे भूमि लेकर सरकार ने भूमिहीनों को बांटा, जो अपनी ही भूमि पर मजदूरी के रूप में कार्य करते थे। मतलब आज़ादी के बाद सरकार ने भूमि में काफ़ी सुधार किए गए और बहुत सारी जो भूमि लोगों के पास थी, जमींदारों के पास थी, जमींदार प्रथा समाप्त करी और उनकी भूमियों को उन मजदूरों को बांटा गया जो उसी भूमि पे कार्य करते थे। इसमें सरकार को काफ़ी सफलता मिली। अधिकांश जो किसान जो बहुत छोटे थे उनको भूमि प्राप्त हुई। जिनके पास भूमि को उपजाऊ बनाने के लिए धन और योग्यता का अभाव था और जिनकी जोतों का आकार व्यवहारिक रूप से बहुत छोटा था, तो सरकार ने चकबंदी के माध्यम से बहुत सारे लोगों को इसका फायदा पहुंचाया।
बहुत छोटे किसान ही जिनकी भूमि आमतौर पर कम उपजाऊ वर्षा पर निर्भर होती है, उनकी आजीविका निर्वाह फसलों पर कभी-कभी पशुधन पर भी निर्भर होती है। जनसंख्या की तीव्र वृद्धि, रोजगार के वैकल्पिक स्रोतों के अभाव में कृषि के लिए प्रति व्यक्ति भूमि की उपलब्धता धीरे धीरे घट रही है। वर्तमान समय में क्या है कि हमारे देश की जनसंख्या 130 करोड़ से ऊपर है और रोजगार के साधन धीरे धीरे कम हो रहे हैं, कृषि की उत्पादन क्षमता कम होती चले जा रही है और जिसके कारण हमारी जो कृषि योग्य भूमि है उसकी उपलब्धता भी धीरे धीरे घट रही है, जिससे जोतों का विखंडन हो रहा है, मतलब छोटे छोटे खेत बन रहे हैं और छोटे छोटे जोतों से प्राप्त आय से परिवार की मूलभूत आवश्यकताओं को पूरा नहीं किया जा सकता। मतलब छोटे अगर किसान के पास तीन से चार बीघा जमीन होगी तो उससे वो अपना पेट नहीं पाल सकता है और ना ही अपनी आर्थिक स्थिति को समृद्ध कर सकता है। तो कृषि अन्य घरेलू आवश्यकताओं हेतु लिए गए ऋणों का भुगतान न कर पाने के कारण किसान आत्महत्या कर रहे हैं। तो किसानों के आर्थिक स्थिति कमजोर होने के कारण उन्हें समय समय पर ऋणों की जरूरत पड़ती है, जिसके लिए वो महाजन आदि से अधिक ब्याज पर ऋण लेते हैं और ना चुका पाने की स्थिति में या फसलें प्राकृतिक आपदाओं के कारण नष्ट हो जाती है तो वो आत्महत्या कर लेते हैं। ये बहुत बड़ी समस्या है। ऐसी अनुसूचित जनजाति और अनुसूचित जाति उभरते हुए रोजगार के अवसरों में इसलिए भी भागीदारी नहीं कर पा रहे क्योंकि उनके पास इसके लिए आवश्यक ज्ञान और कौशल की कमी है। जो भारत के पिछड़े हुए लोग हैं वो उनमें ज्ञान और कौशल की कमी है क्योंकि वो सही प्रकार से शिक्षा प्राप्त नहीं कर पाते हैं। भारत में अधिकांश शहरी व निर्धन वही हैं जिन्हें रोजगार और आजीविका उपार्जन की तलाश में शहरी क्षेत्रों में प्रवासन किया जाता है। अर्थात बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो गांव से छोड़कर शहरों में इसलिए आते हैं ताकि उनको रोजगार प्राप्त हो, लेकिन यहाँ रोजगार ना मिलने के कारण वो लोग मजदूर बन जाते हैं। तो औद्योगिकरण इन सबको काम दे पाने में विफल रहा है। अधिकांश शहरी निर्धन या तो बेरोजगार हैं या अनियमित मजदूर हैं। तो अधिकांश लोग जो गांव से शहरों में आते हैं वो अधिकांश, अगर किसी को काम मिल जाता तो ठीक है, जिसको नहीं मिलता बेरोजगार होता है, या अनियमित मजदूर, वो मजदूर जिनको समय समय पे काम मिलता है, रेगुलर बेसिस पे काम नहीं मिलता।
इसलिए इनकी स्थिति बहुत खराब है, क्योंकि इनके पास रोजगार की सुरक्षा, परिसंपत्तियां, वांछित कार्य कौशल, पर्याप्त अवसर के साधन नहीं है। ना तो इनके पास परिसंपत्ति है जिससे बैंक से लोन लेके अपना कोई भी निजी कार्य किया जा सकता है, और रोजगार की सुरक्षा भी नहीं है इनके पास, और कौशल ज्ञान जैसे आईआईटी हो गया, पॉलिटेक्निक हो गया, कुछ तकनीकी ज्ञान की भी इनमें कमी है, जिसके कारण इनको अच्छा रोजगार प्राप्त नहीं हो पाता है। अर्थात निर्धनता का संबंध व्यक्ति के रोजगार के स्वरूप में भी रहता है। बेरोजगारी, अल्प रोजगार, कभी-कभी काम मिलना आदि से भी आदमी बेरोज गरीब बन जाता है या निर्धन बन जाता है। शहरी व ग्रामीण मजदूरों को ऋण लेने के लिए विवश करते हैं, जिससे उनकी निर्धनता और ज़्यादा बढ़ जाती है। ऋण ऋण से आदमी ना चुका पाने के कारण निर्धन बन जाता है। ऋणग्रस्तता निर्धनता का एक महत्वपूर्ण कारण है। यह भी बहुत बड़ा कारण है कि जब किसान इसी के कारण आत्महत्या करते हैं। खाद्य पदार्थों, आवश्यक वस्तुओं के दाम विलासिता की वस्तुओं से कहीं अधिक तेजी से बढ़ रहे हैं। आप लोगों ने देखा होगा कि खाने वाला तेल और तुम्हारे दाल ये प्रति वर्ष बहुत तेजी से बढ़ रहे हैं, जबकि तुम्हारे टेलीविज़न, कार, मोटरसाइकिल इनके दामों में ज़्यादा बढ़ोतरी नहीं हुई है। तो कहने का मतलब है कि निम्न आय वाले लोगों के लिए जीवन निर्वाह कठिन होता जा रहा है, क्योंकि उपभोक्ता वस्तुएं जिसमें खाद्य पदार्थ उनकी कीमतें बहुत तेजी से बढ़ रही हैं। आय और परिसंपत्ति के विवरण में भी विषमताएं भी हैं। निर्धनों की समस्या को बनाए रखने में अपना योगदान देती है। मतलब निर्धन लोगों के पास ऐसी परिसंपत्ति भी नहीं है जैसे घर हो अपना, वो किराए के मकानों में रहते हैं, जिसके कारण भी वे निर्धन हैं। इन सभी कारणों से कुल मिला के समाज में दो वर्ग विभाजित कर दिया। उत्पादक संसाधनों के स्वामी जो अमीर व्यक्ति हैं और वे जो बहुत अच्छी आय कमाते हैं तथा जिनके पास जीवित रहने के लिए अपना श्रम है। भारत में निर्धन और धनी के बीच खाई लगातार बढ़ती जा रही है। तो समाज में दो वर्ग बन गए, एक धनी वर्ग और एक गरीब जिसको निर्धन बोलते हैं, और धनी वर्ग जो उत्पादन के साधन है, अर्थात अर्थात जितने भी उद्योग धंधे हैं उन सबके वे मालिक हैं। निर्धनता देश के समक्ष ऐसी बहुआयामी चुनौती है जिसके लिए युद्ध स्तर पर हमें सामना करने की आवश्यकता है।
अब है निर्धनता निवारण के लिए नीति और कार्यक्रम। सरकार ने निर्धनता को समाप्त करने के लिए कुछ नीति और कुछ कार्यक्रम बनाए। तो भारतीय संविधान और पंचवर्षीय योजनाओं में सरकार का जो प्राथमिक उद्देश्य माना गया कि देश का आर्थिक विकास इस प्रकार किया जाए जिसका लाभ समाज के सभी वर्गों को एक समान हो। तो इसके लिए सरकार ने सबसे पहले पंचवर्षीय योजना में आर्थिक और सामाजिक परिवर्तन के उद्देश्य से निर्धनता और आय, संपत्ति तथा अवसरों, असमानताओं से जो समाज में दिक्कत होती है उसे दूर करने का प्रयास किया गया। दूसरी पंचवर्षीय योजना में आर्थिक विकास का लाभ समाज के अपेक्षाकृत कम भाग्यशाली वर्गों तक पहुंचाना चाहिए। अर्थात इसका मतलब ये हुआ कि आर्थिक विकास का लाभ समाज के अपेक्षाकृत कम भाग्यशाली जिन लोगों को इसका लाभ नहीं मिल पाता, गरीब तबके के लोग, उनको ज़्यादा इसका लाभ पहुंचाना चाहिए, सरकार को ऐसा प्रयास करना चाहिए। तो सरकार ने निर्धनता निवारण के लिए त्रिआयामी नीति अपनाई। पहली संवर्धी आधारित रणनीति थी और इस इस आशा पर आधारित थी कि आर्थिक संवृद्धि के आर्थिक जो सकल घरेलू उत्पाद है और प्रति व्यक्ति आय में जो तीव्र वृद्धि होगी वो प्रभाव समाज के सभी वर्गों तक पहुंचाई जाए, ये समाज के निर्धनतम वर्ग तक धीरे धीरे या पहुंचाई जाए। 1950 और 1960 के दशक में आ, हमारी योजनाओं का पहले ये उद्देश्य नहीं था, लेकिन बाद में जब तीव्र आर्थिक विकास हुआ और हरित क्रांति हुई तो इससे क्या हुआ, इससे समाज के जो अत्यधिक पिछड़े हुए लोग थे उनको इससे लाभ प्राप्त हुआ। उसके बाद सरकार के जो लाभ थे वो कुछ ही क्षेत्रों को मिल पाए, पूरे देश को नहीं मिल पाए। और कृषि और उद्योग, कृषि और उद्योगों के क्षेत्र में जो वृद्धि हुई उसका लाभ अधिकांश जनसंख्या को नहीं मिल पाया, जिसके कारण निर्धनता बनी रही। जनसंख्या वृद्धि ने इस आर्थिक वृद्धि का जो लाभ हुआ था उसको समाप्त कर दिया। तो जनसंख्या वृद्धि के परिणाम स्वरूप प्रति व्यक्ति आय में बहुत कमी हुई। जब किसी देश की जनसंख्या बढ़ती, आर्थिक विकास बढ़ता है और जनसंख्या भी बढ़ जाती है तो उसका लाभ लोगों तक नहीं पहुंचता।
इन्हीं कारणों से धनी और निर्धन के बीच खाई और बढ़ गई। हरित क्रांति के विभिन्न भौगोलिक क्षेत्रों के बीच तथा छोटे और बड़े किसानों के बीच फासला और भी बढ़ा दिया, क्योंकि हरित क्रांति का लाभ अधिकतर संपन्न किसानों ने उठाया। जो गरीब थे वो इसका लाभ नहीं उठा पाए, क्योंकि उन्हें यूरिया, ट्रैक्टर, सिंचाई के साधन आदि उनके पास नहीं थे। तो भूमि का पुनर्वितरण की इच्छा और योग्यता का भी अभाव था। तो अर्थशास्त्रियों ने कहा है कि आर्थिक संवृद्धि का जो लाभ निर्धनों तक पहुंचना चाहिए था वो नहीं पहुंच पाया। इसके बाद सरकार ने तीसरी पंचवर्षीय योजना 1961-66 से आरंभ किया और इसी क्रम में 1970 तक इस पंचवर्षीय योजना का चलाया, जिसमें काम के बदले अनाज एक महत्वपूर्ण कार्यक्रम था। काम के बदले अनाज मतलब आ, सरकार चाहती थी कि लोगों को बेरोजगारी दूर करने के लिए उन्हें गांव स्तर पर ही काम दिया जाए और उसके बदले उनको अनाज दिया जाए। तो ये जो कार्यक्रम था 1970 में बहुत ही सफल रहा था। आजकल इस दिशा में चल रहे कार्यक्रम दसवीं पंचवर्षीय योजना 2002-2007 की के आधार पर अब सरकार स्वरोजगार तथा मजदूरी पर आधारित रोजगार कार्यक्रमों को निर्धनता निवारण का मुख्य साधन मान रही है। मतलब सरकार अब ऐसे कार्यक्रम चला रही है। स्वरोजगार का मतलब है कि लोग अपना रोजगार स्वयं खोले, ना कि सरकार पर डिपेंड रहें। तो इस प्रकार के कार्यक्रम चलाए जा चलाए जाने ग्रामीण रोजगार सृजन कार्यक्रम, प्रधानमंत्री की रोजगार योजना PMRY तथा स्वर्ण जयंती शहरी रोजगार योजना S J S R Y. तो पहले कार्यक्रम का उद्देश्य गांव और छोटे कस्बों में स्वरोजगार के अवसर का सृजन करना, मतलब गांव में और कस्बों में लोगों को रोजगार देना है या रोजगार वो स्वयं पैदा करे, उनको ऐसी इसके लिए सरकार ट्रेनिंग भी देती है और धन भी देती है। इसे खादी ग्राम उद्योग आयोग के माध्यम से भी भारत में लागू किया जा रहा है। इसके साथ छोटे उद्योग लगाने के लिए बैंक ऋण के माध्यम से वित्तीय सहयोग भी किस लोगों को दिया जा रहा है। प्रधानमंत्री रोजगार योजना के अंतर्गत ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों के निम्न आय वर्ग के परिवारों को शिक्षित बेरोजगार जो है, जो पढ़े लिखे हैं, थोड़े बेरोजगार हैं, उन्हें उद्यमी वाला कोर्स कराया जा रहा है और उसके साथ उन्हें वित्तीय सहायता दी जा रही है ताकि वे अपना उद्योग धंधा छोटा सा खोल सकें। स्वर्ण जयंती शहरी रोजगार योजना का ध्येय शहरी क्षेत्रों में रोजगार के अवसर बढ़ाना और मजदूरी पर रोजगार के अधिक अवसरों का सृजन करना है, मतलब शहरों क्षेत्रों में।
पहले के स्वरोजगार कार्यक्रम के अंतर्गत परिवार व्यक्तियों को वित्तीय सहायता प्रदान की जाती थी। पहले के जो रोजगार के कार्यक्रम थे स्वरोजगार के, उसमें उनको वित्तीय सहायता दी जाती थी, पर 1990 के दशक से इस नीति में बदलाव किया गया। अब इन कार्यक्रम का लाभ चाहने वालों को स्वयं सहायता समूह का गठन करने के लिए प्रेरित किया जाता है। अर्थात एक व्यक्ति के स्थान पर पाँच या दस व्यक्ति मिलकर कोई उद्योग खोलना चाहते हैं, कुछ नया करना चाहते हैं, तो उसके लिए उन्हें सहायता समूह बनाकर प्रेरणा दी जाती है कि आप अपना स्वरोजगार चलाएं। प्रारंभ में उन्हें अपनी ही बचतों को एकत्रित करने सिखाया जाता है कि आप छोटे-छोटा धन जमा करें, और उसके बाद सहकारी बैंकों के माध्यम से स्वयं सहायता समूह को आंशिक वित्तीय सहायता उपलब्ध कराई जाती है ताकि वो अपना जो उद्योग धंधा चला सकते हैं। ये समूह निश्चित करते हैं कि स्वरोजगार कार्यक्रम के लिए किसे ऋण दिया जाए। स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना ऐसी एक कार्यक्रम है। तो ये बहुत लाभकारी है गांव के लिए, जो 10-12 लड़के जो बेरोजगार हैं या ऐसे लोग जो मजदूरी करते हैं, वो मिलकर आपस में एक ग्रुप बनाकर कोई भी स्वरोजगार चला सकते हैं। उसके लिए उन्हें ऋण तथा आर्थिक सहायता दी जाती है। ग्रामीण क्षेत्रों में रहने वाले अकुशल निर्धन लोगों के लिए भी मजदूरी पर रोजगार के सृजन के लिए सरकार ने अनेक कार्यक्रम चलाए। इसके लिए सरकार ने 2005 में एक विधेयक पारित किया। प्रत्येक ग्रामीण परिवार के इच्छुक व्यक्ति को वर्ष में 100 दिन तक कुशल शारीरिक श्रम कार्य के उपलब्ध करने की गारंटी देने का निर्णय किया गया। मतलब सरकार ने देखा कि गांव में जो बेरोजगारी है उसे कैसे दूर किया जाए, तो इसके लिए वर्ष में 100 दिन प्रत्येक ऐसे व्यक्ति जो कार्य करने में सक्षम है उसे सरकार कार्य देती है और उसके बदले में उसे मजदूरी दिया जाता है। निर्धनता निवारण की दिशा में तीसरा आयाम लोगों को न्यूनतम आधारभूत सुविधाएं भी उपलब्ध कराना है। मतलब निर्धनता को कम करने के लिए सरकार ने कुछ योजना बनाई है कि न्यूनतम आधारभूत सुविधाएं, कम से कम ऐसी सुविधाएं जो आदमी के लिए बहुत जरूरी हैं उसे उपलब्ध कराना। तो भारत ने सस्ता अनाज, तुमने देखा होगा राशन कार्ड बने हुए हैं गरीब लोगों के, और उनके लिए सरकारी स्कूल, सरकारी हॉस्पिटल, स्वास्थ्य, जल पूर्ति, प्रत्येक गांव में पानी की टंकी, नलों के द्वारा पानी की निकासी और स्वच्छता, टॉयलेट आदि बनाने के लिए भी सरकार धन दे रही है। तो इससे क्या होगा, लोगों की न्यूनतम आधारभूत सुविधाएं प्राप्त हो जाएंगी लोगों को, उनका जीवन स्तर में थोड़ा सा सुधार आएगा।
इसके साथ सरकार निर्धनों के उपभोग, रोजगार अवसरों का सर्जन, स्वास्थ्य शिक्षा में सुधार की संपूर्ति भी की जाएगी। मतलब सरकार ये सारी सुविधाएं जो तुम्हारे निर्धन लोग हैं उनको उपलब्ध कराएगी। इसके साथ सरकार रोजगार के अवसरों में निर्धन व्यक्तियों के लिए आवश्यक वस्तुओं और सेवाएं भी उपलब्ध कराएगी और एक निश्चित सामाजिक न्यूनतम स्तर तक उनके उपभोग निवेश को समर्थन देने के लिए अनिवार्य रूप से अनिवार्य खाद्यान्न, पेयजल, शिक्षा, पोषण, स्वास्थ्य सेवाएं, संचार, विद्युत आपूर्ति, ये सारी निर्धन व्यक्तियों को दी जाएंगी। मतलब प्रत्येक निर्धन व्यक्तियों को चिकित्सा के साथ साथ एक एक कनेक्शन बिजली का भी दिया जाएगा। और वर्तमान समय में तो आपने देखा होगा निर्मला गैस योजना के तहत प्रत्येक व्यक्ति को, गरीब व्यक्ति को एक एक गैस कनेक्शन भी दिया गया है। तो निर्धनों के खाद्य उपभोग और पोषण स्तर को प्रभावित करने के तीन प्रमुख कार्यक्रम ये हैं। एक सार्वजनिक वितरण व्यवस्था, एकीकृत बाल विकास योजना और मध्य अवकाश भोजन योजना। ये मिड डे मील योजना है जो हमारे स्कूलों में भी चलाई जा रही है, सरकारी स्कूलों में, ताकि निर्धन जो परिवारों से जो बच्चे आते हैं वो दिन का भोजन स्कूल में कर सकें। इसके साथ साथ प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना, प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना, वाल्मीकि अंबेडकर आवास योजना, इस दिशा में प्रयास किया जा रहा है। तो प्रधानमंत्री सड़क योजना का उद्देश्य है कि प्रत्येक गांव को शहर से जोड़ा जाए और वाल्मीकि तथा प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना में लोगों को आवास के लिए भी कुछ धन राशि दी जाती है ताकि वो अपने घर बना सकें। इसके साथ सरकार निरक्षर तथा वृद्धजनों को भी उनको जीवन में जीवन निर्वाह के लिए पेंशन दी जा रही है ताकि वो लोग भी समाज से अलग ना रहें और अपना जीवन खुशहाल जी सकें। इसके साथ निर्धन महिला, विधवा आदि भी इस योजना के अंतर्गत आते हैं और विकलांग व्यक्तियों को भी सरकार पेंशन दे रही है। इसके बाद आता है निर्धनता निवारण कार्यक्रम की हम एक समीक्षा करते हैं। क्या वाकई में ये जो सरकार ने कार्यक्रम चलाया इससे निर्धनता हमारे देश में कम हुई है? तो हम देखते हैं आज़ादी के बाद से इस प्रयास तो सरकार ने बहुत कुछ किए, कुछ राज्यों ने भी इसके लिए अलग से प्रयास किए, तो राष्ट्रीय औसत से काफ़ी नीचे आ गए। तो अब निर्धनता रेखा से जो लोग हैं वो पहले की तुलना में कम हुए हैं और निर्धनता, भूख, कुपोषण, निरक्षरता और बुनियादी सुविधाओं के अभाव को दूर करने के लिए सरकार ने कई सारे कार्यक्रम चलाए हैं।
इसके साथ साथ कुछ कार्यक्रम चलाने के बावजूद आ, हमारे देश में कई जगहों पे गरीबी अब भी है, कई राज्यों में गरीबी अब भी बनी हुई है। और कार्यक्रम का नाम बदलते रहे, कार्यक्रम को मिलाकर अलग अलग कार्यक्रम कभी कभी चलाते गए। इससे ना केवल दिक्कत हुई है गरीब लोगों को, बल्कि उनको इससे सुविधाएँ भी प्राप्त नहीं हो पाई। इसके साथ साथ भूमि और भूमि की जो परिसंपत्ति का बंटवारा था उसमें भी लाभ हमारे जो निर्धन वर्ग के लोग हैं उन्हें ठीक से नहीं मिल पाया। और इसके साथ साथ जो सामाजिक सुरक्षा और रोजगार गारंटी योजना के जो कार्यक्रम है उसमें भी कई सारे लोग ऐसे हैं जो उससे वंचित रह गए। इसके साथ साथ कई सारे बैंकों द्वारा या सहकारी बैंकों द्वारा भी समय समय पर लोगों को आर्थिक सहायता नहीं मिल पाती है, क्योंकि हमारे देश में भ्रष्टाचार के कारण जो लोग निरक्षर हैं उनके साथ धोखाधड़ी की जाती है, जिसके कारण हमारे जो निर्धन लोग हैं वो एक प्रकार से अपने को ठगा महसूस समझते हैं, क्योंकि जितने भी राजनेता हैं उन्हें समय समय पर यह बोला जाता है कि अगली सरकार आएगी और तुम्हारे तुम्हारे अच्छे दिन आएँगे, लेकिन वो नहीं आ पाते हैं। तो भ्रष्टाचार के कारण अधिकांश योजनाएँ भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ जाती है और जो जिन लोगों को उससे लाभ मिलना चाहिए वो उनको नहीं मिल पाता। तो सरकारी नीति ने जन समुदाय की निर्धनता रेखा से ऊपर उठाने की कोशिश तो की है और इसके लिए कई सारे सफल कार्यक्रम भी चलाए, लेकिन अंत में हम यही कहेंगे कि जब तक लोगों को अच्छी शिक्षा नहीं मिलेगी, उन्हें रोजगार नहीं मिलेगा, तो उनका विकास नहीं हो पाएगा। केवल उनको पेंशन देने से या आर्थिक सहायता देने से कोई फायदा नहीं है जब तक हम उनको रोजगार ना दें, उनको अच्छी संस्थाओं से प्रशिक्षण और सेवाएँ ना दें और गाँव में स्कूल, सड़कें, विद्युत संचार, सूचना प्रौद्योगिकी का विकास ना करें, तब तक गरीबी हटने वाली नहीं है। तो निष्कर्ष के रूप में हम कह सकते हैं लगभग छः दशक मतलब साठ साल हो चुके हैं हमारे देश में जब ये योजना निर्धनों को रेखा से नीचे वालों को ऊपर उठाने की कोशिश की गई और सरकार कोई भी हो, लेकिन सबसे बड़ी चुनौती भारत के सामने यही है कि निर्धनों की संख्या में कमी तो आई है, लेकिन कुछ राज्यों में राष्ट्रीय औसत से निर्धनों का अनुपात कम है। यद्यपि इस काम के लिए बहुत विशाल धन राशि सरकार द्वारा आवंटित की गई। सरकार गरीब लोगों के और किसानों के खातों में पैसे डालती है, उनको राशन कार्ड उपलब्ध कराती है और उनको गाँव स्तर पर भी कई प्रकार की आर्थिक सहायता देती है। लेकिन इन सब के बावजूद हमारे देश की जो जनसंख्या बढ़ रही है, उसके कारण हम अपने लक्ष्यों से दूर होते जा रहे हैं, उसको पूरा नहीं कर पा रहे हैं। प्रति व्यक्ति आय जीवन स्तर में सुधार तो हुआ है, पर बुनियादी आवश्यकताओं की पूर्ति दिशा में कुछ प्रगति अवश्य हुई है। किंतु अन्य देशों की तुलना से अगर, अन्य देशों की तुलना अगर हम करें तो हमारे देश काफी पिछड़ा हुआ माना जा सकता है। विकास का लाभ जनता के सभी वर्गों को नहीं मिला है। जो अमीर है वो और अमीर हो गए और गरीब और गरीब। तो सामाजिक और आर्थिक विकास की कसौटियों पर हमारे देश के कुछ क्षेत्र, अर्थव्यवस्था के कुछ वर्ग और समाज के कुछ अंश तो अनेक विकसित देशों से भी स्पर्धा कर सकते हैं। फिर भी ऐसा बहुत बड़ा समुदाय है जो अभी तक निर्धन के दुष्चक्र में फंसा हुआ है, उससे मुक्ति उसको नहीं मिल पाई है। तो ये था निर्धनता, जिसके लिए सरकार प्रयासरत है और आगे भी सरकार कई प्रकार की ऐसी योजना बनाएगी जिससे हमारे देश में निर्धनता कम होगी।
अर्थशास्त्र विषय को और अच्छे से समझने के लिए आप मेरे YouTube चैनल को दिए हुए लिंक पर सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके साथ मेरे YouTube चैनल को आप मोबाइल से भी सब्सक्राइब कर सकते हैं।